हे इंडिया, चलो कुछ पॉजिटिव फील करते हैं विद Sandeep Sinha. इमेजिन करते हैं कहीं तो जादू से तुम्हारे अकाउंट में 86,400 रुपीज आ जाता है, परंतु कोई तो ऐसा है जो उसमें से 10 रुपए लेके भाग जाता है। क्या करोगे? परेशान होगे? दौड़ोगे उसके पीछे कि कहीं से तो तुम्हारे अकाउंट में फिर से वो 10 रुपए आ जाए? नहीं करोगे ना, भूल जाओगे उस 10 रुपए को। बचे हुए पैसों से कुछ अच्छा करने की कोशिश करोगे। यही तो करना है तुम्हें अपनी जिंदगी के साथ। पूरे दिन में तुम्हें 86,400 सेकंड मिलते हैं, उसमें से अगर कोई 10 सेकंड के लिए तुम्हें नेगेटिव फील करवाता है तो बाकी का समय वही सोचने में क्यों गवा देते हो? बाकी का समय क्यों बर्बाद कर देते हो? छोटे-छोटे गम पालना बंद करो, जिंदगी बहुत लंबी है। हाँ, पर अगर कोई तुम्हें कंटिन्यूअसली नेगेटिव फील करवाता है, कोई तुम्हें कंटिन्यूअसली हरास करता है, कोई तुम्हारा मैक्सिमम समय खा जाता है, तब क्या करोगे? ऐसी चीज के लिए दो सोल्यूशन है। एक तो उनको इग्नोर करना शुरू कर दो। धीरे-धीरे उनको समझ में आ जाएगा कि तुम्हें उनमें कोई इंटरेस्ट नहीं है और वो दूर चले जाएंगे। पर ऐसे कुछ रिश्ते होते हैं जिन्हें इग्नोर करना, जिनके साथ डिस्टेंस मेंटेन करना पॉसिबल नहीं होता। माँ-बाप का रिश्ता, पति-पत्नी का रिश्ता, बच्चों का रिश्ता, भाई-बहनों का रिश्ता। तब क्या करोगे? तब अपना पॉइंट स्ट्रांगली उनके सामने रखना है कि हमें आपका ये नेचर पसंद नहीं है, आपको बदलना होगा। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से अगर किसी रिलेशनशिप को रीडिफाइन करोगे तो वो रिलेशनशिप और सुंदर हो जाएगी। विश्वास करो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, क्योंकि लाइफ इज ब्यूटीफुल.